15 अक्टूबर 1931 को भारत देश के तमिलनाडू राज्य के रामेश्वरम में स्थित धनुशकोडी गाउ में भारत के एक महान व्यक्तित्व का जन्म हुआ और इनका नाम अबुल पाकिर जैनुलाबदीन अब्दुल कलाम रखा गया, जिन्हें हम डॉक्टर एपीजे जन्ता के राष्ट्रपती के रूप में भी संबोधित किया जाता है। कलाम साहब का बचपन बहुत ही तंध हाल में गुजरा, लेकिन बचपन से ही अधिक जिग्यासू और पढ़ाई में रुची रखने वाले बच्चे थे। लेकिन आर्थिक रूप से कमजोर होने के कारण तथा गरीबी में शिक्षा जारी रखने के लिए अकबार वितर्ण का कार्य करना पड़ा। विश्व के देशों में प्रक्षेपास्त्र निर्मान क्षेत्र में सिर उचा कर दिया। प्रक्षेत्र नहीं माननी चाहिए और हमें समस्याओं को खुद को हराने नहीं देना चाहिए। अपने मिशन में काम्याब होने के लिए आपको अपने लक्षे के प्रती एकचित निष्ठावान होना पड़ेगा। इंसान को कठिनाईयों की आवश्शक्ता होती है क्योंकि सफलता का आनंद उठाने के लिए ये जरूरी है। शिखर तक पहुँचने के लिए ताकत की जरूरत होती है चाहे वो माउंट एवरेस्ट का शिखर हो या आपके पेशे का। इंतजार करने वाले को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। जिस दिन हमारे सिखनेचर आटोग्राफ में बदल जाएं, उस दिन मान लीजिए आप काम्याब हो गए। अपने कार्य में सफल होने के लिए आपको एकागरचित होकर अपने लक्षे पर ध्यान लगाना होगा। आप अपना भविश्य नहीं बदल सकते, लेकिन अपनी आद्थें बदल सकते हैं और निश्चित रूप से आपकी आद्थें आपका भविश्य बदल देंगी। सभी पक्षी बारिश से बचने के लिए आश्रे ढूंडते हैं, लेकिन बास बादलों से उपर उड़कर अपने आपको बारिश से बचा लेता है हमेशा आप ही अपने काम आएंगे, खुद से मश्वरा करना सीख लीजिए काम्याब इनसान खुश हो ना हो परंतु, खुश रहने वाला इनसान, काम्याब जरूर होता है विफलता मुझे कभी पचाड नहीं पाएगा, यदि मेरे सफल होने के परिभाशा काफी मजबूत हो तो सबके जीवन में दुखाते हैं, बस इस दुखों में, सबके धैर्य की परीक्षा ली जाती है जदी आप असफल हो जाते हैं, तो कभी हार मत मानो क्योंकि, एफ डॉट ए आई एल का अर्थ है सीखने में पहला प्रयास, जो अपने दिल से काम नहीं कर सकते, वे हासिल करते हैं, लेकिन बस खोखली चीजें, अधूरे मन से मिली सफलता अपने आसपास कड़वाहट पैदा करती है आत्मविश्वास और कड़ी मेहंत असफलता नामक बीमारी को मारने के लिए सबसे बढ़िया दवाई है अपने मिशन में काम्याब होने का सिर्फ एक ही रास्ता है, किसी भी काम को पूरी लगन के साथ करो मुश्किलों के बाद हासिल की हुई सफलता ही असली आनंद देती है